हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि ग्राम सेवक कौन होता है, उसकी salary कितनी होती है और वो किस तरह का काम करता है। तो हर राज्य में एक विभाग होता है जिसे बोलते हैं ग्रामीण विकास और पंचायती राज विभाग। इस विभाग में बहुत सारे पद आते हैं जिनमें से एक पद है ग्राम सेवक। तो ग्राम सेवक को ग्राम विकास अधिकारी या Village Development Officer भी कहा जाता है। होता क्या है कि हर गांव में एक पंचायत होती है जिसे जनता द्वारा चुना जाता है। अब ये जो पंचायत है वो गांव के विकास के लिए बहुत तरीके के काम करती है, जैसे कि वहाँ पर बिजली पानी की सुविधा को मुहैया कराना, रोड बनाना, या फिर जो भी पेपर पे कार्रवाई होगी, किसी ज़मीन को ख़रीदना बेचना वो, या फिर गांव में जन्म लेने वाले या फिर जिनकी मृत्यु हो जाती है उन, उनके, उनके लिए डॉक्यूमेंट बनाना। तो ये सारे काम करने के लिए राज्य सरकार एक व्यक्ति को नियुक्त करती है जो कि सारा का सारा पेपर वर्क जो भी इसे है रिलेटेड वो पेपर वर्क करता है। ये पेपर वर्क करने वाला जो व्यक्ति है उसी को ग्राम सेवक कहा जाता है। इसके साथ ही साथ यह पंचायत के काम पे निगाह भी रखता है और उसके अलावा जो भी योजनाएं राज्य सरकार की चल रही हैं उस गांव से जुड़ी हुई, उन योजनाओं से जुड़ा सारा का सारा पेपर वर्क, उनसे जुड़ा पैसा निकलवाना, पैसे का सारा का सारा हिसाब देना, ये सारा काम ग्राम सेवक करता है। इसके अलावा पंचायत जो गांव के विकास के लिए प्लानिंग बनाती है, जिसे बाद में जो पंचायत हर साल गांव के विकास के लिए प्लानिंग करती है और उसे जिला प्लानिंग जो कमीशन है वहाँ जमा किया जाता है हर साल, यह काम भी ग्राम सेवक करता है। तो ग्राम सेवक की योग्यता क्या है? ग्राम सेवक अगर आप उसके एग्ज़ाम के लिए बैठना चाहते हैं तो उसकी योग्यता होती है टेंथ पास, मतलब आपको दसवीं क्लास पास होना चाहिए। और इनकी जो शुरुआती salary होती है वो होती है पच्चीस हज़ार रुपये। ये पच्चीस हज़ार रुपये उनकी salary है, लेकिन शुरू के दो साल में उनको जो salary मिलती है वो मिलती है पंद्रह हज़ार। दो साल जब एक बार पूरे हो जाते हैं तो आपकी salary बढ़कर हो जाती है पच्चीस हज़ार और उसके बाद जो हर साल मिलता है इंक्रीमेंट वो मिलता रहता है। धन्यवाद।